वरिष्चिक राशी बालो श्वागत याव सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में वरिष्चिक राशी बालो दोस्तों अगर इसे नजर अंदाज करोगे तो आप से बड़ा मुर्क कोई नहीं होगा जीहा वरिष्चिक राशी बालो ऐसी खुश खबरी ऐसी गुड्नियोज आपके लिए लेकर आया हूँ शुनकर नासने लगोगे जीहा वरिष्चिक राशी बालो आज साम चार बजे के बाद आपकी जिंदगी में कई ऐसे खुश खबरियां दस तक देने वाली है जो के शुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगी जीहा वरिष्चिक राशी बालो आज आपके आंगन में एक नहीं पूरे पाँच बड़ी खुश खबरी एक साथ आने वाली है जो के वरिष्चिक राशी बालो आपकी जिंदगी में चार सांद लगा देगी जीहा दोस्तों जानकारी के लिए हम आप शभी को बता दें कि आज साम 4-36 बजी से ग्रहों की कुछ ऐसी सुब इस्तती बनने जा रही है जो कि कई सारे बदलाव आपकी जिंदगी में लेकर आने वाली है जीहा दोस्तों इसलिए तो हमने कहा है कि आज की वीडियो को जो नजर अंदास करेगा वो सबसे बड़ा मुर्ख कहलाएगा जीहा दोस्तों वीडियो बहुत खाश है और इसे आपके ग्रह गोशर के आधार पर खाश आपके फाइदे के लिए बनाई गई है हमारी आफशे विनम्र अनुरोद है कि सुरूशे लेकर अंत तक देखिएगा क्योंकि दोस्तों कभी कभी आप वीडियो को इसकिप या आधा अधुरा देखकर ही छोड़ देते हैं इससे दोस्तों आप शबी जानकारियों को हासिल नहीं कर पाती हैं और इससे आपका सबसे बड़ा नुक्षान होता है कि आप इन सबी शुबब्शनों का लाभ नहीं ले पाती हैं इसलिए बिना इसकिप किये वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा वीडियो के अंत में एक खाश और जरूरी उपाय हम आप शभी को बताए हैं जो कि आपको अपने जीवन में बहुत काम आएगा ऐसे में दोस्तों आपका फर्ज बनता है कि आप वीडियो को अंत तक देखें लेकिन उससे पहले माता रानी के जो भी सच्चे भग्द वीडियो को एक प्याराशा लाइक करके शाथ ही नीजे कमेंट बॉक्ष में अपने इन प्यारे हाथोशी प्रेम से जै मालक्षमी लिखेगा उनके घर कोई दुख दर्द मालक्षमी जी नहीं आने देंगी तो आईए वीडियो की शुरबाद करती हैं एक बहुत ही शुन्दर अनमोल ग्यान से अन्धे को मंदिर में आया देखकर लोग हश कर बोले मंदिर में दर्सन के लिए तो आये तो हो पर क्या भगवान को देख पाओगे अन्धे ने मुस्कुरा कर कहा कि क्या फर्क पड़ता है भगवान को हम नहीं देख शकते पर भगवान तो मुझे देख लेगा दृष्टी कौन नहीं दृष्टी कौन शही होना साहिए बात समझ आई हो तो लाइक करिएगा और कमेंट बॉक्ष में कहिएगा राधी राधी चलिए इसी के साथ जानते हैं आज साम चार बजेशी कौन-कौन से अतिहासिक बदलाव आपकी जिन्दवी में करने वाले हैं औ और क्या-क्या खुश्या मिलने वाली हैं देखी दोस्तों आज आपके लिए सबसे पहला खुश्खबरी है कि आपके प्रमोशन को लेकर जी हाँ अगर आप लंबे समय से सोच रहे थे प्रमोशन के बारे में तो आज आपकी बात बन शकती है बस आपको थोड़ा सा प्रया आशिक करने होंगी आपकी वह प्रयास शफल होंगी अगरा जो खुश्खबरी आपको मिलने वाली है वो है आपके रोजी रोजगार को लेकर जी हाँ जो जात तक लंबे समशे बेरोजगारे के समस्या जहल रहे थे और वो सोच रहे थे कि एक अच्छे रोजगार की बाने तो उनकी आज वह रोजगारी समस्या दूर होगी और कंपनी से कोई बुलावा आशकता है आज के दिन आप अपने फॉन कॉल को या इमेल को नजर अंदाज ना करें आज आपको फॉन कॉल के जरिये कोई सुब समाचार प्राप्त हो शक्ती है अपने रुके हुए कामों को पुनहों शुरवाद कर सकती है भागी आपका शाद देगा कार्या आपका शफल होगा दोस्तों कई बार कुछ ऐसे काम हमारे हिसाब से नहीं होता है हम सोचते हैं कुछ तो कुछ और हो जाता है ऐसी समस्याओं से अब आपको छुड़कारा मिलेगा और आप अपने कामों क वो जिस हिसाब से करना चाहेंगे उस हिसाब से कर पाएंगे महनद जारी रखनी होंगे आप अपने केरियोर को लेकर आत्म विश्वास से आगे बढ़ेंगे और व्यापार कर रहें लोगों के लिए आज का दिन बहतर रहेगा जी हाँ वो अपने व्यापार में कुछ नए स् दोशे लाभ कमा शक्ति हैं और प्रेम जीवन जी रहे लोग खुशहाल से आगे बढ़ेंगे लेकिन दोस्तों आपको किसी तीसरे से जरा सावधान रहना होगा अगर आप दोनों के बीच कोई तीसरा आदमी प्रवेश करता है दिखल अंदाजी करता है तो आपकी खुशिया चिनने में और खुशियां भंग करने में जरा शिभी वक्त नहीं लगाएंगी तो ऐसे लोगों शिंसान से जरा बच कर रहीएगा देखिए दोस्तों शितारी कहती ही आज आप जिस भी काम को अपने हाथ मिलेंगी उसे पूरा करके ही छोड़ेंगी और कामों में आपको ग खन उधार देने से जरा बसना होगा वैक्ति गत और और शफलताओं को आज बढ़ावा मिलेगा आपके कुछ प्रमुग कारियों को गती मिलने से आप प्रसन रहेंगे आपका कोई प्रिजन आपके लिए कोई सुब समाचार लेकर आशकता है आप अपने परिवार के सदस् किसी मांगलिक उत्सम में शम्मिलित हो शकते हैं जो कि आपको काफी मानशिक शुकुन देगा देखिए दोस्तों जीवन में कभी कभी इश्वर वक्ती पूजा पाट जरूर करें इससे भगवान का अशिरबात प्राप्त होगा और आपकी घर में किसी का जो है नकरात्मक दोश प्रवेस नहीं कर पाएगा जी हां विदेशों में व्यापार कर रहे लोग आज कोई बड़ी डिल फाइनल कर सकती हैं क्योंकि भाग ये आपका शाथ दे रही है इसके उपरांत आज आपकी बहुतिक सुक्स विधाओं में वरिद्धी लेकर आएगा आप की आर्थिक इस्तिती मजबुत होने से आपका मन प्रसन रहेगा और पूरा परिवार खुशी के मौहल में गदगद रहेगा विवशाय में मन मुताबिक लाग मिलने से आपको अपने अंदर एहंकार और घमंड की भावनाओं को नहीं लाना है नहीं तो लोग आपकी इस आ जरबाद कर देता है इसलिए आपको कभी भी घमंड नहीं करना है इस बात का जरा ध्यान रखियेगा आपको राजनितिक मामलों में कोई निर्णय अपने सिनियर से पूछ कर ही लेना होगा नहीं तो दिकत आपके लिए हो शकता है और विवाहित जात्वों के लिए शमय उ उधार लेना साती हैं तो वहाँ भी आज आपको बड़े आसानी से मिल जाएगा तो कि भागय अभी आपके पक्ष में है भागय आपका पूरा पूरा शाथ दे रहे हैं कुल मिलाकर आज का दिन आपके भागय के दरिश्टी कौन सी उत्तम रहने वाला है शंतान पक्ष की और से कोई सुब समाचार शुनने को मिल सकता है जिससे आप काफी ज़्यादा प्रसंद रहेंगी बिजनस में यदि कुछ प्रियोजनाओ को शुरू करेंगे तो उसमें भी आप अच्छा खासा लाब कमा पाएंगी आसानी से आप उसमें बड़े लाब कमा सकती हैं आप अ के लिए लाब धायक रहेगी कामकाज ढूंड रहें लोगों के लिए समय थोड़ा अभी और ज्यादा मेहनत और प्रियाश करना होगा अगर अपने कामों को बदलना साते हैं तो उसके लिए समय बढ़िया हैं लेकिन दोबारा सोच विसार चरूर कर लें जलबाजी में नि मंगलमाई हो